हेलो फ्रेंड्स आप सभी का नी ओवल टेक में स्वागत है दोस्तो आज हम बात करेंगे विस्तारा एरलाइन्स में आई लेटेस्ट रिकूर्मेंट की दोस्तो अगर आपका सपना है एरलाइन्स में जॉब करने का देश विदेश घूमने का तो आप सभी के लिए गॉल्डन अपोर्चुनिटी आ चुकी है विस्तारा एरलाइन्स की तरफ से केबिन क्रू के नई और बड़ी भरती आ चुकी है जिया दोस्तो सबसे पहले आपको ओफीशल वापसाइट दिखायते है पुरूफ के साथ में जैसा कि आप सभी की दिसते हैं विस्तारा की ओफीशल वापसाइट है और यहाँ पर आप दिसते हैं केबिन क्रू के लिए ओनलाइन application मागी जारी है और आपको बता दें ये application forum है आपको इस forum को कैसे भरना है कहाँ पर जाकर कि आपको भरना है पूरी requirement की जानकाई देने वाला हूं वीडियो को last act देएगा और दोस्तो आगे बढ़ने से पहले आप सबी से शिकायत रहती आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक किजिएगा दोस्तों में जरू शेर किजिएगा और रोज़ना latest equipment की अपडेट पाने के लिए चैनलन को सब्सक्राइब करें तो चलिए आगे बढ़ते हैं बात करते हैं आज की latest equipment की दोस्तों विस्तारा एरलाइंस की तरफ से नई requirement आ चुकी है qualification यहाँ पर जो है कम से कम बारी पास मांगा जा रहा है अगर आप बारी पास हैं तो आप cabin crew की वेकिंसी के लिए 100% apply कर सकते हैं अगर आप graduate हैं तो भी आप apply कर सकते हैं ठीके male और female दोनों ही candidates apply कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर अगर आपके पास में कोई experience नहीं भी है अगर आप fresher हैं तो भी आप apply कर सकते हैं डारेक्ट आपका interview होगा और आपका selection होगा ठीके दोस्तों और आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें दोस्तों विस्तारा airlines के अलावा काफी सारी airlines की requirement आ चुकी है जैसा कि Indigo की airlines की requirement से Air India की है और यहाँ पर काफी सारी airlines की वेकिंसी हैं उन सभी की जानकरी और apply करने के लिए आपको हमारी official website पर जाना होगा जिसका नाम है www.tipswirelbuzz.xyz जैसे आप Google में सर्च करते हैं तो आपको यह website मिल जाएगी यहाँ पर आप जाकर के जो भी latest airlines की requirement है उन सभी की apply का सकते हैं जानकरी भी ले सकते हैं तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं हम हमारी official website पर आ चुके हैं यहाँ पर आपको बताएंगे विस्तार एरलाइन्स की latest security की पूरी update के बारे में दोस्तों यहाँ पर cabin crew की post है जो की freshers के लिए हैं और experience holder के लिए हैं और यहाँ पर cabin crew in charge की post भी देखने को मिड रही हैं यहाँ पर सिफ online ही आप इदन मांगे जा रहे हैं और यहाँ पर selection process में आपकी कोई भी exam नहीं होगी तो यहाँ पर general OPC SCST के लिए बिल्कुल free है फिरी में apply कर सकते हैं और यहाँ पर job location आप दे सकते हैं न्यू धहली, जैपूर, पुने, भौपाल, चैन्ने, बैंगलूर, एमदाबास सभी जगे job location है और qualification यहाँ अगर आप 12th pass है या फिर अगर आप graduate है तो आप apply कर सकते हैं और आविदन कैसे करना है पूरी जनकरी यहाँ पर दी गई है application यहाँ पर start हो चुकी है 30 October इसकी last date है और online आविदन करने का link भी आपको हमारी website पर मिल जाएगा official website के साथ में जैसे आप यहाँ पर click करते हैं तो आप सिधा विस्तारा की official website पर आजाएंगी यहाँ पर आपक application भी दे रहे किये कहां कहां पर आपकी interviews होगी timing भी दे रहा है कब से कब तक आपकी interview चलेंगी और यहाँ पर address भी मेंजिन कर रहे हैं कि कहां पर आपकी interview चलेंगी तो आपको जाना कहां पर है वो पूरा particular यहाँ पर address मेंजिन कर रहा है तो आप इन address पर जाकर कि आप आपक पूरा complete name डालना है जो कि आपके passport में है जिया दोस्तों आपका जो passport है जिसमें आपका नाम लिखा है वो ही name आपको यहाँ पर fill करना है और आपका address है वो fill करना है contact number आपका mobile number डालना है अगर आप male है तो male और female है तो female gender select कर लिजेगा और यहाँ पर आपकी date over डालनी है और यहाँ पर आपकी highest qualification mention करनी है जो भी आपके पास qualification है maximum वो fill करनी है current location आप कहां से belong करते हैं वो यहाँ पर आपको देना है और यहाँ पर post apply कौन सी post के लिए आप apply करना चाहते हैं वो यहाँ पर fill करना है current organization किस organization में अभी आप काम कर रहे हैं वो mention करना है किस post पे काम कर रहे है designation mention करनी है आपकी height और आपका weight यहाँ पर fill करना है और आपकी 12 में क्या percentage रही है वो यहाँ पर fill करना है minimum यहाँ पर 60% तो होना ही requirement है ठीके और यहाँ पर अगर आपका कोई भी date to है cut marks है या scared से तो आपको यहाँ पर yes no करना है और यहाँ पर जो भी आपसे information मांगी जा रही है वो fill करने है और आपका जो भी latest updated resume है CV है वो आपको यहाँ पर aid करना है upload करना है उसके बाद में finally आपको submit करना है और जैसे आपका यहाँ पर CV shortlist होता है तो आपको यहाँ पर call आ जाएगी तो आप यहाँ पर walk in interview के लिए भी जा सकते हैं दोस्तों यह ती latest requirement की update अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like कीजेगा चैनल को subscribe जरूर कीजेगा धन्यवादी